Hello all and welcome back again to modern history series. Modern history series में लास्ट क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था इंडिया में क्या इकोनॉमिक पॉलिसीज़ कॉलोनियल टाइम पे चल रही थी, किस तरीके से रेल, पोस्ट, टेलीग्राम या फिर जो बैंक्स वगैरह हैं, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट वगैरह हैं, वो सब कैसे हुई थी, इन सब के बारे में हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कशन किया था। कंटिन्यू करते हैं आगे डिस्कशन और अब हम लोग स्टार्ट करेंगे एक्चुअल इंडियन स्ट्रगल। अब यहाँ पर क्या होता है, इस सेशन में हम लोग बातें करेंगे हमारे Partition of Bengal के बारे में कि बंगाल का किस तरीके से डिवीज़न किया गया था। तो Partition of Bengal को हम लोग देखेंगे, फिर हम लोग देखेंगे सूरत स्प्लिट को लेकर के कि आखिर में ये जो सूरत स्प्लिट है वो कैसे होती है, क्या रीजंस होते हैं। सूरत स्प्लिट होती है 1907 में, तो ये हम लोग देखेंगे कि क्या होता है। फिर हम लोग देखेंगे राइज ऑफ मुस्लिम लीग, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग दिस कांग्रेस के बारे में ऑलरेडी हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं, तो हम लोग बातें करेंगे मुस्लिम लीग के बारे में। और लास्टली हमारा जो बड़ा टॉपिक होगा वो होगा Home Rule लीग, तो Home Rule के बारे में हम लोग फिर देखेंगे। तो अल्टीमेटली अगर देखा जाए तो हम लोग बेसिकली 1905 से लेकर के 1914 तक की जो इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट कुछ इवेंट्स हैं उनके बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो फटाफट शुरू करते हैं। अगेन हमारा जो तरीका होगा वो अगेन सेम रहेगा। पहले हम लोग अपने पेन एंड पेपर से डिस्कशन करेंगे and then we will look into the content. जो कंटेंट है उसको फिर हम लोग देखेंगे। तो चलिए फिर सबसे पहले हम लोग ज़रा शुरू कर लेते हैं हमारा सबसे पहला topic, that is division of Bengal या फिर Partition of Bengal. तो Partition of Bengal के बारे में पहले देख लेते हैं, what is important here, partition of Bengal. अब देखिए ये बात तो समझ में आ गई थी, इतना डिस्कशन हम लोगों ने कर लिया है कि कोई भी अगर Revolutionary एक्टिविटी हो रही है तो वो भी बंगाल से ही हो रही है। कांग्रेस के सेशन हो रहे हैं बंगाल से ही हो रहे हैं, कांग्रेस के अलावा जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी बंगाल से ही आ रहे हैं। तो ये बात समझ में आती है कि बंगाल जो है अपने आप में बहुत ही ज़्यादा revolutionary, revolutionary you can say zone हो रखा था। अब ये इस Revolutionary जोन में हर तरीके के लोग थे, मतलब कि जो हिंसा करने वाले थे, यानी कि एक तरीके से Revolutionary ही बोला जाएगा इनको भी, तो Revolutionary भी यहाँ पर थे, यहाँ पर Extremist भी थे और यहाँ पर आपके Moderate भी थे। तो यहाँ पर हर तरीके के लोग बेसिकली यहाँ पर थे। और in fact this Bengal was actually hub of education, तो एजुकेशनल हब भी ये था, तो इस वजह से भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इलाके, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ बनी हुई थी। ठीक है, सो Partition of Bengal करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस सेंस में हो गया था क्योंकि यहाँ पर जितनी भी इंडिपेंडेंस स्ट्रगल या जितने भी मूवमेंट वगैरह हो रहे थे वो सब यहीं से हो रहे थे। और अब तक ब्रिटिशर्स को ये पता चल चुका था कि यहाँ पर हिंदू मुस्लिम की अगर यूनिटी को अगर हम ब्रेक कर देते हैं तो यहाँ पर हमारा जो एक तरीके से कह लीजिए कि ये जो Revolutionary मूवमेंट वगैरह चल रहा है इसको हम लोग कुछ हद तक तोड़ देंगे या फिर ब्रेक लगा सकते हैं। अब ये बात इनको शुरुआत से पता चल चुकी थी, इवन इन 1871 जब पहली बार, जब पहली बार कलकत्ता में एक मदरसा खोला गया था, तो मदरसा खोलने से ही, यहीं से वॉरेन हेस्टिंग के इसी काम से ही इस पूरे मोमेंट की शुरुआत हो जाती है। तो अल्टीमेटली जब इस पूरे सिस्टम को एनालाइज कर लेते हैं तो इन्होंने नाम दिया बंगाल के पार्टीशन के लिए। इन्होंने कहा कि देखिए बंगाल जो है अपने आप में बहुत बड़ा है। बहुत बड़ा का मतलब क्या है, तो देखिए बंगाल उस समय आज की डेट में जो बंगाल है वेस्ट बंगाल वो होता था, प्लस जो हमारा अभी का बांग्लादेश है वो भी उस समय होता था, प्लस साथ ही साथ में असम का इलाका भी होता था, प्लस बिहार का इलाका होता था और प्लस उड़ीसा का भी इलाका होता था। तो ये इलाके जो है पूरा मिला करके बंगाल प्रोविंस था। तो अपने आप में आप भी समझ सकते हैं कि ये काफ़ी काफ़ी बड़ा इलाका है। असम को हालांकि 1874 में अलग कर दिया गया था, असम को अलग करके सिलहट यहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट था तो सिलहट को अलग कर दिया गया था। तो Assam was not actually part of, uh, Bengal at this time, लेकिन खैर it was, um, in the time of, uh, earlier time अगर बोला जाए तो ये कभी बंगाल का पार्ट हुआ करता था। बाकी बिहार और उड़ीसा को हालांकि बाद में डिवाइड किया गया था, इसके बारे में भी हम लोग बातें करेंगे। 1912 में जो होता है इसको डिवाइड किया गया था, लेकिन फ़िलहाल अगर बात किया जाए तो बंगाल, बांग्लादेश, बिहार, उड़ीसा ये अभी ब्रिटिश मतलब कि बंगाल प्रेसिडेंसी के एरिया में बने हुए हैं। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो बांग्लादेश जो आज की डेट का बांग्लादेश है, मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया उस समय का होता था। This was Muslim dominated area. और बाकी बंगाल वगैरह में ये हिंदू डोमिनेटेड एरिया होते थे। लेकिन इन दोनों में बहुत ज़्यादा यूनिटी थी, मतलब ये दोनों मिल करके ही कोई भी काम करते थे। हाँ, यहाँ पर कुछ लोग थे सर सैयद अहमद खां टाइप के कुछ लोग थे, लेकिन ये एक तरीके से कह लीजिए केवल अभी लोगों को पोलराइज ही कर रहे थे, ये अलग नहीं किए हुए थे। हिंदू मुस्लिम यूनिटी को इन्होंने ब्रेक नहीं किया था। इनफैक्ट ये खुद भी अभी पोलराइज नहीं है, अभी ये भी हिंदू मुस्लिम यूनिटी के ही साथ में है। लेकिन अल्टीमेटली क्या होता है कि यहाँ पर बंगाल को ब्रेक करना ज़रूरी हो जाता है। ब्रिटिशर ने फिर अल्टीमेटली 3 दिसंबर 1903 को एक आइडिया लेकर के आते हैं, आइडिया ऑफ पार्टीशन। इन्होंने कहा कि यार पार्टीशन कर देना चाहिए। अब सीधी सी बात है, इस पार्टीशन को पहले कुछ बनाना पड़ेगा, प्लानिंग करनी पड़ेगी, इसकी एक लेजिस्लेशन भी लाना पड़ेगा, क्योंकि उस समय तक जो है यहाँ पर बाई कैमरल लेजिस्लेशन स्टार्ट ही हो चुकी थी। तो इन्होंने क्या किया था, अल्टीमेटली इसकी प्लानिंग किया। तो प्लानिंग करके अल्टीमेटली 20 जुलाई, 20 जुलाई 1905, ये ध्यान रखिएगा 3 दिसंबर 1903 है, ठीक है, तो लगभग डेढ़ साल बाद 1905 में अल्टीमेटली इन्होंने प्रपोजल दिया था, प्रपोजल ऑफ पार्टीशन।
प्रपोजल ऑफ पार्टीशन। अब इस प्रपोजल में कोई ना कोई रीज़न तो होना ही चाहिए। इन्होंने रीज़न ये दिया था कि बंगाल प्रेसिडेंसी अपने आप में बहुत बड़ी प्रेसिडेंसी है और इसका एडमिनिस्ट्रेशन करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव हर्डल के कारण से इसे ब्रेक करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अब अगर हम लोग बंगाल को देखें तो मान लेते हैं कि this is this much is Bengal, ऐसे कुछ बंगाल है, तो कायदे से अगर आपको एडमिनिस्ट्रेटिव हर्डल देखनी है तो आपको पॉपुलेशन देखनी चाहिए कि पॉपुलेशन कहाँ पर कैसी है। तो according to the population we should delimit the area. लेकिन इन्होंने क्या किया था, अल्टीमेटली इन्होंने बांग्लादेश को मतलब कि, अ, कुछ, अ, इलाके इस तरीके से डिवाइड किए, ये जो मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया था ये अलग हो गया था और ये जो हिंदू डोमिनेटेड एरिया था ये अपना अलग हो गया था। तो इस तरीके से जो पार्टीशन किया गया, यही प्रपोजल दिया गया था 20 जुलाई 1905 को। सीधी सी बात है, अगर प्रपोजल दिया जाएगा तो इसके खिलाफ में थोड़ी सी एजिटेशन तो होगी ही होगी। तो 7 अगस्त 1905 से ही एजिटेशन स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पर लोग जो है वो धरना प्रदर्शन करना शुरू कर देते हैं और इसमें सबसे पहला जो स्टार्ट किए रहते हैं उनका नाम है मणिंद्र नाथ नंदी। तो this is Manindra Nath Nandi. In fact, ये मणिंद्र नाथ नंदी जो है वो अनुशीलन, अ, समिति से जुड़े हुए थे और इन्होंने क्या है कि काफ़ी, काफ़ी कुछ, अ, मतलब किया हुआ था। तो ध्यान रखिएगा, he was a member of, Anushilan Samiti, जिसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कशन कर रखा है। तो इन्होंने क्या किया, स्वदेशी स्टार्ट कर दिया, स्वदेशी, स्वदेशी मूवमेंट वगैरह ये सब स्टार्ट कर दिया, स्वदेशी पर जोर देना शुरू कर दिया गया। लेकिन फिर भी खैर इसमें कोई स्वदेशी वगैरह का कोई सीन नहीं आएगा और अल्टीमेटली जो है 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का पार्टीशन कर दिया जाता है। तो Partition of Bengal यहाँ पर हो जाती है। जैसे ही बंगाल का पार्टीशन किया जाता है वैसे ही हमारे जो Revolutionary या Moderate या Extremist जो भी लोग हैं वो सारे लोग इकट्ठा हो जाते हैं और यहाँ पर इस दिन को एक सैड डे के रूप में, एक ब्लैक डे के रूप में इसे घोषित कर देते हैं। और यहाँ पर हमारे जो रविन्द्रनाथ टैगोर साहब हैं, इन्होंने भी इसे बहुत ही बुरा कहा। इन्होंने कहा कि this should not be there, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इन्होंने भी क्या है काफ़ी हद तक जो है इसे पार्टीशन को जो है वो क्रिटिसाइज़ किया था। लेकिन इस पार्टीशन के एक एक्शन रिएक्शन के तौर पर स्वदेशी मूवमेंट शुरू कर दिया गया था। तो यहाँ पर स्वदेशी मूवमेंट शुरू किया गया। क्वेश्चन ये उठता है कि स्वदेशी मूवमेंट शुरू किसके द्वारा किया गया था? तो यहाँ पर दो लोग हैं जो इम्पॉर्टेंट थे और एक है हमारे मदन मोहन मालवीय और दूसरे हमारे साहब हैं लाला लाजपत राय। तो इन दोनों लोगों ने मूवमेंट की शुरुआत किया था, इस स्वदेशी मूवमेंट की स्टार्ट, स्टार्ट किया था। यहाँ पर वुमेन का भी पार्टिस-, पार्टिसिपेशन हुआ था, तो वुमेन जो है यहाँ पर पार्टिसिपेट की हुई थी, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है कि अगर यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव होल्डर रहेगी तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ के भी गवर्नर जनरल बनाए जाएंगे और यहाँ के भी गवर्नर जनरल बनाए जाएंगे।
तो नाम याद रखिएगा गवर्नर जनरल कहाँ के कौन बनाए गए थे। तो जो वेस्ट बंगाल का इलाका है, यहाँ पर जो गवर्नर जनरल थे उनका नाम था Andrew Fraser. So this is Andrew Fraser. और जो हमारे यहाँ के गवर्नर थे, मतलब कि ईस्ट बंगाल के थे, उनका नाम था lieutenant Bloomfield. This is Bloomfield, ठीक है, फुलर, ब्लूमफील्ड फुलर। कैसे याद रखेंगे? बहुत ही आसान है याद रखना। पार्टीशन के बाद में जो वेस्ट बंगाल वाले लोग थे वो फेजर गाड़ी चलाते थे, ठीक है, बाइक आती है फेजर। और जो ईस्ट वाले हैं ये लोग जो है रॉयल इनफील्ड चलाते थे, ठीक है, इस तरीके से याद रखिएगा। तो ब्रूमफील्ड से आप इनफील्ड याद रख सकते हैं, फ्रेजर से आप फेजर याद रख सकते हैं। तो वेस्ट बंगाल वाले लोग एडवांस हो गए थे और ये लोग जो है फेजर गाड़ी चला रहे हैं, और ईस्ट बंगाल वाले लोग जो है वो रॉयल इनफील्ड चला रहे हैं, पुराने ज़माने वाली गाड़ी चला रहे हैं। तो इस तरीके से आप जो है डिवाइड कर सकते हैं। This is just a trick to memorise, ठीक है, याद करने के लिए केवल है, ठीक है। चलिए इसके आगे बढ़ते हैं ज़रा। अब हमारे पास ये स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है। स्वदेशी मूवमेंट में फिर क्या है, बहुत सारे लोग इकट्ठा हो गए थे, इनके साथ में फिर जुड़ गए थे। कौन-कौन लोग थे जो जुड़ गए थे? नाम तो खैर बहुत सारे हैं, जैसे कि हमारे चितरंजन दास हो गए, इसी तरीके से अश्विनी दत्ता हो गए, तो अश्विनी दत्ता भी जुड़ गए थे। फिर इसी तरीके से कृष्ण कुमार जुड़ गए थे, ठीक है। तो this is Krishna Kumar. Krishna Kumar ने अपनी एक मैगज़ीन निकाल रखी थी जिसका नाम था संजीवनी। तो संजीवनी एक मैगज़ीन भी इन्होंने निकाल करके रखी हुई थी। तो अल्टीमेटली ये लोग जो है वो साथ जुड़ गए थे और, और इस स्वदेशी मूवमेंट को इन्होंने काफ़ी हद तक आगे बढ़ाया था। स्वदेशी मूवमेंट को आगे बढ़ाने में अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग लोगों ने काफ़ी अपना इम्पोर्टेंस, मतलब इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया। तो इस पीरियड के बारे में अगर बात किया जाए तो देखिए जो बॉम्बे का इलाका है यहाँ पर हमारे बाल गंगाधर तिलक थे जिन्होंने इस मूवमेंट को आगे बढ़ाया था। इसी तरीके से पंजाब और यूपी मतलब कि यूनाइटेड प्रोविंस, यहाँ पर अजीत सिंह और दयाल सिंह थे। अजीत सिंह और हरदयाल या फिर दयाल सिंह, हरदयाल दयाल सिंह। इसी तरीके से दिल्ली में कौन आगे बढ़ा रहा था? तो दिल्ली में जो है वो सैयद हैदर रजा, तो this is Syed Haider Raza, इन्होंने जो है आगे बढ़ाया था। और लास्टली अगर बात किया जाए मद्रास में कौन था, तो मद्रास में यहाँ पर चिदम्बरम पिल्लई थे जो आगे बढ़ा रहे थे, चिदम्बरम पिल्लई। क्लियर हो गया क्या है? तो ये लोग जो है बेसिकली आगे बढ़ा रहे थे इस मोमेंट को। इस मोमेंट में हो क्या रहा था? इस मोमेंट में वही स्वदेशी वाली चीज़ें हो रही थी। और स्वदेशी वाली चीज़ों में क्या था कि खुद के जो, खुद के जो कपड़े हैं उनको पहनना, देशी चीज़ों को पहनना, विदेशी चीज़ों को जो है जला देना, तो ये सारी चीज़ें की जा रही थी जो कि बहुत ही बेसिक हैं। इसके अलावा जो शराब की दुकानें थी उनके सामने धरना प्रदर्शन करना, शराब की दुकानों को तोड़ फोड़ देना, तो ये सब तो बहुत ही बेसिक बेसिक चीज़ें हैं जो कि अपनाई गई थी। इसके अलावा बाकी और भी चीज़ों में काम किया गया, जैसे कि एक Indian Society of Oriental Art open किया गया, Indian Society of ओरिएंटल आर्ट। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। ओरिएंटल आर्ट ओपन किया गया था, किसके द्वारा ओपन किया गया था? ये किया गया था अवनींद्र नाथ के द्वारा, अवनींद्र नाथ के द्वारा ये स्टार्ट किया गया था। सिमिलरली अगर बात किया जाए तो अश्विनी दत्ता थे, इन्होंने क्या किया था? अश्विनी दत्ता ने, इन्होंने जो है स्वदेशी बांधव कमेटी बनाई थी। तो this is Swadeshi Bandhav committee, brotherhood होता है बेसिकली बांधव, ठीक है, स्वदेशी बांधव कमेटी इन्होंने ओपन कर रखी थी। इसी तरीके से नेशनल एजुकेशन काउंसिल खोल दिया गया था, नेशनल एजुकेशन काउंसिल ये ओपन किया गया था। और इनफैक्ट स्वदेशी, यहाँ पर स्वदेशी एजुकेशन पर जोर दिया गया था। कब ओपन किया गया था? अगेन नाम याद रखना, मतलब कि डेट याद रखना इंपॉर्टेंट है। 15 अगस्त 1906 में ये ओपन कर दिया गया था, ठीक है। फिर आगे बात करें तो इसी तरीके से डॉन सोसाइटी ओपन की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? हमारे IAS साहब के द्वारा की गई थी, सत्येंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा की गई थी। Satyendra Nath Banerjee Dawn society start किए थे। Similarly Bengal education college and school open किया गया था, कॉलेज एंड स्कूल दोनों ही ओपन किया गया था। और यहाँ पर प्रिंसिपल के रूप में अरबिंदो घोष को रख दिया गया था, अरबिंदो घोष। अरबिंदो घोष का नाम आप लोगों को पता होगा, अलीगढ़, अलीगढ़ सॉरी अलीपुर कंस्पिरेसी में इनका नाम आया था। अल्टीमेटली इनको पकड़ लिया गया था, सी आर दास ने इनका केस ट्रायल कराया था और अल्टीमेटली इनको बचा लिया था। बचाने के बाद फिर अल्टीमेटली ये पौंडीचेरी चले गए थे और वहाँ पर इन्होंने अपना अरबिंदो एक सोसाइटी बना लिया था और वहीं पर ही अपना रहते थे और अपना जो भी पॉलिटिक्स है या फिर Revolutionary मूवमेंट्स है, इनसे इन्होंने फिर अल्टीमेटली संन्यास ले लिया था, छोड़ दिया था। तो ये काम किया गया था। इसके अलावा बंगाल में ही एक Bengal chemical factory, Bengal chemical मतलब स्वदेशी केमिकल स्टोर एक ओपन कर दिया गया था। किसके द्वारा किया गया था? प्रफुल्ल चंद्र के द्वारा किया गया था। तो सिर्फ प्रफुल्ल चंद्र के द्वारा ये ओपन किया गया था। तो ये चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। तो इस तरीके से स्प्रेड हो गई थी। लेकिन देखिए इस स्प्रेड में सब लोग इनका साथ नहीं दे रहे थे, कुछ लोग थे जो इनके अगेंस्ट में थे। तो अगर अगेंस्ट में बात किया जाए तो कौन-कौन लोग अगेंस्ट में थे अपने आप समझ में आ जाएगा। देखिए जो रविन्द्रनाथ टैगोर साहब थे, इन ये भी अगेंस्ट पे थे। इनका ये कहना था कि यार आप स्वदेशी के नाम पे you are actually destroying the resource, आप जो है वो, अ, स्वदेशी के नाम पे जो होता है जितनी भी चीज़ें हैं, रिसोर्सेज हैं, उनको आप जो है ख़राब कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। तो इस वजह से ये अगेंस्ट में थे। तो ये डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय ऑफ रिसोर्स इस तरीके से याद कर सकते हैं कि आखिर में इन्होंने क्यों इसके अगेंस्ट में थे। इसके अलावा अच्छा एक और चीज़ थी, ये एक्चुअली वेस्टर्न एजुकेशन को ज़्यादा महत्व देते थे। तो वेस्टर्न एजुकेशन, अ, मतलब एंग्लिसिस्ट थे, इस कारण से क्या है कि अगेन स्वदेशी को ये, अ, कहे कि अच्छी चीज़ नहीं है, this should not be good for the development of the country, तो ये चीज़ कही गई थी। इसके अलावा जो माइनॉरिटी मुस्लिम थे, माइनॉरिटी मुस्लिम ये भी अगेंस्ट हो गए थे, और ये इसलिए अगेंस्ट हो गए थे क्योंकि सर सैयद अहमद खान ने इन्हें पोलराइज कर दिया था। सर सैयद अहमद खान, और अल्टीमेटली ये लोग बल्कि इंजॉय कर रहे थे कि हम लोगों को हमारा एक अलग एरिया मिल गया था। तो खैर ये तो केवल बहकावे की बातें थी, पोलराइज्ड वर्ड्स थे केवल, और ऐसी कोई बात नहीं। इसके अलावा जो है फार्मर्स थे जो इस सिस्टम को अच्छा मान रहे थे कि बंगाल को जो है डिवाइड कर दिया गया था और जो है बेसिकली स्वदेशी को जो है वो स्वदेशी के अगेंस्ट में ये लोग थे। तो ये चीज़ें थीं जो स्वदेशी मूवमेंट से रिलेटेड हैं। क्लियर हो गया क्या चीज़ है? तो ये तरीका अपनाया गया था। लेकिन यहीं पर क्या है कि अल्टीमेटली एक कमेटी बनाई गई थी and this committee was again formed, क्योंकि चूँकि इतना ज़्यादा यहाँ पर विरोध हो रहा था कि अल्टीमेटली ब्रिटिशर को, ब्रिटिश ब्रिटेन को अल्टीमेटली एक कमेटी बनानी पड़ गई थी कि आखिर में क्या किया जा सकता है। तो ये कमेटी बनाई गई थी अरुंडाले कमेटी, ठीक है, अरुंडाले कमेटी बनाई गई थी। नाम याद रखिएगा क्योंकि इन्हीं अरुंडाले का नाम Home Rule मूवमेंट में भी आएगा, Home Rule मूवमेंट में भी आएगा। इनफैक्ट Home Rule में ये प्रेसिडेंट रहते हैं मद्रास वाली, जो पुणे वाली, अडियार वाली जो अडियार वाली जो Home Rule रहती है उसके ये प्रेसिडेंट रहते हैं, तो नाम याद रखिएगा। अरुंडाले कमेटी बनाई गई थी और अल्टीमेटली इन्होंने क्या किया, 1911 में बोल दिया कि एन्यूलमेंट ऑफ बंगाल करिए, यानी कि बंगाल को यूनिफाई कर दीजिए। यूनिफिकेशन ऑफ बंगाल के बारे में बताया गया था, यूनिफिकेशन ऑफ बंगाल के बारे में। और यही जो यूनिफिकेशन है, जब दिल्ली दरबार हुआ था, दिल्ली दरबार जब हुआ था 1911 में या फिर कह लीजिए कि 12 में, जिस समय ब्रिटेन के जो जॉर्ज फाइव थे, बेसिकली जो वहाँ के किंग थे, वो आए थे और हार्डिंग ने लेकर के इनको बंगाल से दिल्ली लेके आया था, क्योंकि यहाँ पर दिल्ली को भी कैपिटल भी बना दिया गया था, जहाँ पर रास बिहारी बोस ने हार्डिंग बॉम्ब केस किया था। पढ़ रखे हैं ना, हार्डिंग बॉम्ब केस। और यहीं पर जो है basically Raas Bihari, this is Raas Bihari Bose थे, यहाँ से ये फिर भाग गए थे, कहाँ पर, जापान में चले गए थे। ये तरीका अपनाया गया था। तो ये खैर अल्टीमेटली अरुंडाले कमेटी है जिसने यूनिफिकेशन ऑफ बंगाल के बारे में अपनी बातें कही थी और अल्टीमेटली यूनिफाई भी कर दिया गया था 1912 में। लेकिन उसी 1912 में फिर अल्टीमेटली इस बिहार और पटना को भी अलग कर दिया गया था। तो ये ध्यान रखिए, जब बिहार और पटना को अलग किया गया था तो ऐसा बोला जाता है this is second partition of Bengal, second partition of Bengal इस नाम से भी जाना जाता है इसे, ठीक है। तो 1905 में बंगाल का फर्स्ट पार्टीशन है, सो दिस इज़ 1905 में फर्स्ट पार्टीशन हो गया, और आपका सेकंड पार्टीशन जो है वो कब पाया जाता है, 1912 में। फर्स्ट पार्टीशन का इसलिए इंपॉर्टेंस है क्योंकि ऑब्वियसली बात है यहाँ पर हिंदू मुस्लिम यूनिटी को तोड़ने के लिए किया गया था, जबकि 1912 वाला it was actually on the basis of administrative machinery, administrative machinery के ही नाम पर जो है सेकंड पार्टीशन किया गया था। तो ये ध्यान रखना है आप लोगों को 1905 में। अब ये मूवमेंट पूरा ख़त्म कैसे होता है, देखिए क्या है कि आपको जब भी बुक्स में पढ़ते हैं तो आप मूवमेंट के बारे में पढ़ लेते हैं, लेकिन उस मूवमेंट का एंड क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये आपको पता होना चाहिए, अदरवाइज जो है वो सिंक नहीं बैठेगा।
तो यहाँ पर होता क्या है कि जो हमारे बड़े-बड़े लोग हैं, जैसे कि हमारे बाल गंगाधर तिलक हो गए, या फिर हमारे लाला लाजपत राय हो गए, ठीक है, या फिर हमारे मदन मोहन मालवीय हो गए, या फिर अश्विनी दत्त हो गए, ठीक है, या फिर आपके जो कृष्ण कुमार हैं, तो ये लोग, इन लोगों की अरेस्ट हो गई थी। और अरेस्ट होने के बाद में ये मूवमेंट जो है अल्टीमेटली फीका पड़ गया था। 1908 वाली जो मूवमेंट है वो फीकी पड़ गई और इस तरीके से इस मूवमेंट की भी एंड हो जाती है। तो ये मूवमेंट भी यहीं पर ख़त्म हो जाता है। लेकिन यहाँ से इन लोगों ने एक सीख लिया, किसने, ब्रिटिशर ने एक सीख लिया कि यार हमें जो है इस यूनिटी को पहले ब्रेक करना ज़रूरी है। और इसी ब्रेक करने के दौरान में बैकग्राउंड में जहाँ पर एक तरफ स्वदेशी चल रही है, वहीं दूसरी और बैकग्राउंड में मुस्लिम लीग भी डेवलप हो रही थी। अब ये मुस्लिम लीग कैसे डेवलपमेंट हो रही है, मुस्लिम लीग जो है कैसे, अ, पार्टी फॉर्म हो रही है, तो इसके डेवलपमेंट को भी फटाफट देख लेते हैं। तो यहाँ से क्या है आपको क्लियर पिक्चर मिल जाएगा कि आखिर में मुसलमान डाइवर्ट क्यों हो रहे थे, ठीक है। तो अब हुआ क्या, यहाँ पर कहाँ पर देखा जाए, चलिए यहीं पर देख लेते हैं। डेवलपमेंट ऑफ मुस्लिम लीग, ठीक है, मुस्लिम लीग के बारे में देख लेते हैं। Let us change the colour, yes, Muslim League. अब देखिए मुस्लिम लीग में हम लोगों ने ऑलरेडी देख रखा है कि बहुत सारे मूवमेंट वगैरह चल रहे थे, जिसमें से एक मूवमेंट था आपका जैसे, अ, दिस अलीगढ़ मूवमेंट हो गया, अलीगढ़ मूवमेंट, ठीक है, इसी तरीके से आपका देवबंद मूवमेंट हो गया। तो ये सब जो कुछ मूवमेंट चल रहे थे, इस मूवमेंट के कारण से कहीं ना कहीं कुछ पोलराइजेशन, कुछ तो दूरियां आ ही गई थी। तो पोलराइजेशन दोनों के बीच में, हिंदू मुस्लिम के बीच में पोलराइजेशन जो है वो आ चुका था। और इसको आगे बढ़ाने वाले जो साहब थे उनका नाम था सर सैयद अहमद खां। सर सैयद अहमद खां, इनका ये कहना था कि यार ब्रिटिश हमारे लिए आए हैं and they are actually, uh, developing our, uh, religious people, जो भी हमारे कौम के लोग हैं उनको ये लोग डेवलप कर रहे हैं। हमें वेस्टर्न एजुकेशन की ओर में चलना चाहिए। वेस्टर्न एजुकेशन हमें हमारे पूरे धर्म को भी एजुकेट करेगी और हमारे लोगों को भी एजुकेट करेगी। जितने हिंदू हैं they are actually dominating us, हम लोगों के ऊपर में डोमिनेट कर रहे हैं और इस वजह से जो है हमें उनका साथ नहीं देना चाहिए। और इसी वजह से इन्होंने कांग्रेस का भी साथ नहीं दिया था, इन्होंने कांग्रेस को भी बायकॉट करने के लिए कहा था। तो ये हमारे सर सैयद अहमद खां थे जो कहीं ना कहीं ब्रिटिश पॉलिसीज़ थे, ब्रिटिश की जो drain of you can say कि इन्फिल्ट्रेशन थ्योरी ऑफ एजुकेशन थी, उससे काफ़ी ज़्यादा ये प्रभावित हो गए थे और इन्हें कहीं ना कहीं जो है वो इनका माइंडसेट भी चेंज कर दिया गया था। तो ये तरीके हैं। खैर उनको गलत बोलना यहाँ पर सही नहीं होगा क्योंकि उस टाइम की कंडीशन ही कुछ ऐसी बन जाती है कि लोग अपने आप ही खिलाफ हो जाते हैं। अब अगर आप देखेंगे परिवार में अगर भाई भाई खिलाफ हो सकता है तो ये तो खैर बाहर के हैं, तो इस वजह से बिल्कुल कंडीशंस ऐसी बनाई जा सकती है, दिमाग में ऐसी बातें डाली जा सकती है जिसके कारण से लोग खिलाफ हो जाते हैं। तो ऐसी कोई बात नहीं है।
आगे अगर देखा जाए कि मुस्लिम लीग की डेवलपमेंट होती कैसे है, तो देखिए मुस्लिम लीग के खिलाफ में एक मूवमेंट चला था जिसको बोलते हैं हम लोग अहरार मूवमेंट। तो अहरार मूवमेंट क्या हुआ था, कैसे हुआ था, ये हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर मैं इसको इरेज भी कर देता हूँ, यहाँ पर लिख देते हैं अहरार मूवमेंट। तो दिस इज़ अहरार मूवमेंट। हालांकि इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर रखा है, फिर भी एक बार और डिस्कशन करेंगे हम लोग। देखिए हुआ क्या था यहाँ पर, तीन अक्टूबर 1906, तीन अक्टूबर 1906 जब बंगाल का डिवीज़न किया जा चुका है, तो उस समय कुछ लोग थे जैसे कि आगा खां हो गए और एक साहब और है सलीमुल्लाह, सलीमुल्लाह, ये दो लोग जो है जा करके अल्टीमेटली शिमला में लॉर्ड मिंटो, उस समय का जो वायसराय है लॉर्ड मिंटो, उनसे जा कर के मिलते हैं। कहाँ पर? शिमला में, शिमला में जा कर के मिलते हैं। और ये लोग यहाँ पर यूनिवर्स, आप ये कह सकते हैं कि ये लोग एक्चुअल में कम्युनल इलेक्टोरेट मांगने के लिए गए थे। तो बेसिकली ये लोग कम्युनल इलेक्टोरेट मांगने गए थे यहाँ पर, इलेक्टोरेट। तो अपना प्रपोजल दे के अल्टीमेटली ये लोग क्या किए, वापस आ गए। 30 दिसंबर इसी ईयर में, 30 दिसंबर 1906 में सलीमुल्लाह जो है एक मीटिंग कर रहे थे, एक समिट कर रहे थे। समिट का नाम था all India, all India Muslim education summit, Muslim education summit. इस समिट में यहीं पर अल्टीमेटली मुस्लिम लीग की स्थापना होती है। तो मुस्लिम लीग जो है यहीं से फिर फ्रेम में आ जाते हैं। किसने किया था? ऑब्वियसली सलीमुल्लाह ने किया हुआ है, सलीमुल्लाह। तो अगर ये सलीमुल्लाह कर रहे हैं तो इसके प्रेसिडेंट कौन बनेंगे? इसके प्रेसिडेंट जो है वो बनाए जाते हैं, नाम याद रखिएगा, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीन चार लोगों के ही नाम है जो आपको याद रखना है इस मुस्लिम लीग में। सलीम इन, इनके जो प्रेसिडेंट बनाए जाते हैं वो बनाए जाते हैं मुश्ताक हुसैन। तो मुश्ताक हुसैन और सेक्रेटरी रहते हैं सलीमुल्लाह। तो सलीमुल्लाह जो है वो सेक्रेटरी एक तरीके से कह लीजिए बन जाते हैं। तो ये लोग रहते हैं। फिर अल्टीमेटली ऐसा नहीं है, हर एक पार्टी में कॉन्स्टिट्यूशन बनाई जाती है। तो 1907 में ये हुआ कि चलो यार मुस्लिम लीग का भी कॉन्स्टिट्यूशन बना लेते हैं। तो मुस्लिम लीग की कॉन्स्टिट्यूशन बनाई गई। कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए कौन लोग आते हैं आगे? तो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए दो लोग हैं, एक का नाम है मोहसिन, मोहसिन उल हक और दूसरे नाम है वकार उल हक। तो दिस इज़ वकार उल हक। इन चार लोगों का नाम केवल याद रखिएगा and this will be more than sufficient for this Muslim League. इसके अलावा 1908 में इस मुस्लिम लीग की एक और ब्रांच जो है वो लंदन में ओपन कर दी गई थी। तो लंदन ब्रांच ओपन कर दी गई थी और किसके द्वारा किया गया था? किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था, एक सेकेंड कलर चेंज कर लिया जाए, ये किया गया था सैयद अमीर अली के द्वारा। सैयद, जैसे सैयद अमीर अली के द्वारा किया गया था। तो ये चार नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। और अल्टीमेटली आपका ये मुस्लिम लीग जो है वो ख़त्म, मतलब कि बन जाएगा। फिर अल्टीमेटली होता क्या है यहाँ पर कि अमृतसर की मीटिंग होती है, अमृतसर की मुस्लिम लीग की मीटिंग होती है और यहाँ पर इन लोगों ने सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड की थी, सेपरेट इलेक्टोरेट।
Separate electorate for Muslim. ये कब मीटिंग हुई है? 1908 में मीटिंग हुई है। और अल्टीमेटली 1909 में यहाँ पर मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आता है, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, और इस मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म में इस सेपरेट इलेक्टोरेट को दे दिया जाता है, जिसे हम लोग बोलते हैं कम्युनल इलेक्टोरेट। कम्युनल इलेक्टोरेट फिर अल्टीमेटली दे दिया जाता है। तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पर। तो ये थी पूरी मुस्लिम लीग की कहानी, जहाँ पर एक साइड में स्वदेशी चल रही है, वहीं दूसरी साइड में मुस्लिम लीग का डेवलपमेंट भी चल रहा था। तो दोनों के बीच में जो होता है, दूरियाँ अब बननी शुरू हो जाएंगी। जिस तरीके से कांग्रेस की हर साल एनुअल मीटिंग हो रही थी, वैसे ही मुस्लिम लीग की भी एनुअल मीटिंग होती रह रही थी। तो ये लोग भी अपना मीटिंग वगैरह करते रहते थे, डेवलपमेंट वगैरह करते रहते थे। अब इसके साथ से साल की एक बड़ी घटना और हो जाती है और उस घटना का नाम है 1907 Surat split. This is Surat split. अब ये सूरत स्प्लिट की घटना क्या है, क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, यहाँ पर देखिए। यहाँ पर एक्चुअल में क्या है कि इस कांग्रेस में दो तरीके के लोग हो गए थे। एक थे जिन्हें बोला जा रहा था मॉडरेट्स हैं, और दूसरे लोग थे जो लिबरल थे, या फिर कह लीजिए कि एक्सट्रीमिस्ट टाइप के कुछ लोग थे, लिबरल या मॉडरेट या फिर जो है एक्सट्रीमिस्ट टाइप के लोग थे। मॉडरेट में आपके कुछ लोग थे और एक्सट्रीमिस्ट में जैसे कि आपके दिस अरविंदो घोष हो गए, ठीक है, अरविंदो घोष हो गए, या फिर लाला लाजपत राय हो गए। तो ये लोग जो है वो एक्सट्रीमिस्ट नेचर के थे और ये चाहते थे कि जो है हमें एक नेशन वाइड हमें स्ट्रगल करनी चाहिए, नेशन वाइड चीज़ें लेकर के आनी चाहिए। और वहीं मॉडरेट में जैसे कि हमारे गोपाल कृष्ण गोखले हो गए, this is Gopal Krishna Gokhale, या दादा भाई नौरोजी हो गए, तो ये लोग बेसिकली यहाँ पर मॉडरेट में आ जाते हैं। अब यहाँ पर होता क्या है कि सीधी सी बात है, दो तरीके के दिमाग वाले लोग हैं, दो तरीके की आइडियोलॉजी वाले लोग हैं। तो मॉडरेट्स चाहेंगे कि इनका प्रेसिडेंट बन जाए, ठीक है, कांग्रेस के प्रेसिडेंट इनके द्वारा बने, और एक्सट्रीमिस्ट चाहेंगे कि हमारा वाला प्रेसिडेंट बन जाए। तो ये दोनों के बीच में स्ट्रगल 1905 से ही स्टार्ट हो चुकी थी प्रेसिडेंट को लेकर के। तो 1905 में होता क्या है कि गोपाल कृष्ण गोखले को बना दिया जाता है प्रेसिडेंट, और एक्सट्रीमिस्ट हो चाहे मॉडरेट हो, दोनों दोनों में ही इनके लिए रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा थी। रिस्पेक्ट के कारण से अल्टीमेटली यहाँ पर एक्सट्रीमिस्ट ने कुछ नहीं बोला और कहा कि चलो ठीक है, सह लेंगे थोड़ा। सिमिलरली 1906 में फिर बातें होती हैं और एक्सट्रीमिस्ट ये चाहते हैं कि लाला लाजपत राय को बनाया जाए, लेकिन फिर बना दिया जाता है दादा भाई नौरोजी को, दादा भाई को बना दिया जाता है। तो अगेन इनके लिए भी रिस्पेक्ट बहुत हाई रहती है। तो इस वजह से भी यहाँ पर एक्सट्रीमिस्ट जो है वो फिर कहते हैं कि ठीक है, सह लेंगे थोड़ा और। लेकिन 1907 में क्या होता है कि अब यहाँ पर बात छिड़ जाती है। जो मॉडरेट्स रहते हैं ये कहते हैं कि हमें रास बिहारी घोष को बनाना चाहिए। घोष है, ध्यान रखिएगा, this is not Bose, Bose already जा चुके हैं, ठीक है, मतलब बोस चले जाएंगे 1911 में, वो जापान चले जाएंगे। तो this is Ghosh. Moderate चाहते थे रास बिहारी घोष को, घोष को बनाना, वहीं जो एक्सट्रीमिस्ट थे ये चाहते थे नहीं लाला लाजपत राय बनेंगे।
और अल्टीमेटली दोनों के बीच में फिर जो होता है इशू क्रिएट हो जाता है और इशू क्रिएट होने पे यहीं पर अल्टीमेटली डिवीज़न हो जाता है, कांग्रेस का स्प्लिट हो जाता है। खैर रीज़न केवल केवल यही नहीं रहता है, रीज़न एक और रहता है जो कि पहले से ही चल रहा था। 1905 में जब पार्टीशन कर दिया जाता है तो स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट कर दिया जाता है। स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट करने में कुछ लोग थे जो रविन्द्रनाथ टैगोर का फेवर कर रहे थे कि यार इस तरीके की चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए, या अगर कर भी रहे हैं तो हमें बंगाल तक लिमिट करना चाहिए, तो बंगाल तक ही सीमित रखना चाहिए। वहीं दूसरे लोग कहते थे कि नहीं, ये तो इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल है, हमें इसको पूरे ऑल इंडिया करना चाहिए, तो ऑल इंडिया लेकर के जाना चाहिए। तो ऑल इंडिया वाले लोग ऑब्वियस सी बात है एक्सट्रीमिस्ट ही होंगे और बंगाल वाले लोग जो है वो मॉडरेट ही होंगे। तो ये पॉइंट पर भी दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा बहस हुई और अल्टीमेटली इशू नंबर वन और इशू नंबर टू इन दोनों को लेकर के सूरत स्प्लिट हो जाता है और यहाँ पर कांग्रेस जो है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है और दोनों ही ऑब्वियस सी बात है कि इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के लिए ही काम कर रही है, तो दोनों ही काम कर रही होती है। तो ये तरीका अपनाया जाता है, 1907 में सूरत स्प्लिट हो जाती है। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। अब सूरत स्प्लिट होने के बाद में 1908 के बाद से क्या हो रहा है, यहाँ पर मामला पूरा शांत पड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि लाला लाजपत राय को जेल हो गई है, लाला लाजपत राय को जेल हो चुकी है, अरेस्ट हो चुके हैं। इसी तरीके से बाल गंगाधर तिलक, इनको भी जेल हो चुकी है, ये भी जो होता है वो आ, मतलब बंद पड़े हुए हैं। तो बाकी जितनी भी Revolutionary एक्टिविटीज़ हो इस समय लगभग लगभग ठप सी पड़ी हुई हैं, तो कोई भी यहाँ पर एक्टिविटी नहीं हो पा रही है। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि ये इंडिपेंडेंस स्ट्रगल का साइलेंट ईयर था, ठीक है, ये साइलेंट ईयर था। तो यहाँ पर कुछ खास डेवलपमेंट्स वगैरह नहीं हो रही थी। हाँ, कुछ इन ग्राउंड एक्टिविटीज़ वगैरह हो रही थी, बट स्टिल जो है कुछ खास यहाँ पर डेवलपमेंट्स नहीं थी। कांग्रेस अपना जो चल रहा था, कांग्रेस अपना सेशन वगैरह कर ही रही थी, तो फिर भी कुछ खास सच डेवलपमेंट नहीं था। फिर अल्टीमेटली 1914 से फिर थोड़ी एक्टिविटीज़ वगैरह स्टार्ट होती हैं, लेकिन इस बीच में 1914 तक में थियोसोफिकल सोसाइटी आ चुकी थी, थियोसोफिकल सोसाइटी। और ये थियोसोफिकल सोसाइटी जो है वो एक तरीके से यहाँ पर जो वेदास वगैरह हैं उनको प्रमोट करना शुरू कर दिया था। अब थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में आप लोगों को पता ही है, इनके बारे में ऑलरेडी हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं, अलकार्क ने स्टार्ट किया था, है ना। और इनफैक्ट इंडिया में अगर, इंडिया से पहले अगर बात किया जाए तो थियोसोफिकल सोसाइटी, इस सोसाइटी का एक अपना रूल होता है। रूल क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं। ये लोग कहते हैं कि हमें Home Rule करना है। Home Rule का मतलब क्या होता है पहले ये आपको समझ लेना चाहिए। Home Rule का मतलब ये होता है कि अगर हम लोग ओवरऑल सेंस में देखें, ओवरऑल, और एक होता है जो लोकल लेवल पे, मतलब कि एक नेशनल लेवल पे और लोकल लेवल पे। लोकल लेवल पे सेल्फ गवर्नेंस होनी चाहिए, ऐसा Home Rule का कहना है। लेकिन जो ओवरऑल है, मतलब टॉप लेवल पे जो है वो हम लोग ब्रिटिश के ही गुलाम रहने चाहिए, मतलब ब्रिटिश ही इस चीज़ को फ़िलहाल देखने चाहिए, तो ऐसा Home Rule का कहना था।
इस Home Rule की शुरुआत जो सबसे पहले की गई थी वो की गई थी आयरलैंड में। आयरलैंड में यहाँ पर एक साहब थे जिनका नाम था रेडमोंट। तो this is Redmond थे जिन्होंने इस Home Rule की शुरुआत की थी। आयरिश लीडर थे और इन्होंने ही Home Rule को जो है कॉइन किया था। Home Rule को जो है इन्होंने ही कॉइन किया था। इंडिया में इस चीज़ को स्प्रेड करने के लिए, क्योंकि इंडिया में भी थियोसोफिकल सोसाइटी आ ही गई थी, तो इंडिया में इस चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए जोसेफ बैप्टिस्ट को भेजा गया था। तो जोसेफ बैप्टिस्ट थे। अब देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी इंडिया में सोशियो रिलीजियस मूवमेंट कर रही थी, ये ध्यान रखना है। So this is socio religious movement कर रही थी यहाँ पर, ठीक है। और इस Home Rule को आगे बढ़ाने के लिए जोसेफ बैप्टिस्ट को भेजा गया है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, जोसेफ बैप्टिस्ट को भेजा गया है। Annie Besant socio religious movement के लिए आई थी, लेकिन बाद में हालांकि ये भी जो है इंडियन नेशनल स्ट्रगल में चली आई थी और ये Home Rule से अटैच हो गई थी बाद में, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, दोनों में एक बड़ा डिफरेंस है। हालांकि this is not a big difference but still there are differences, ये डिफरेंस है, ध्यान रखना है इस चीज़ को, ठीक है। अब ये जो थियोसोफिकल सोसाइटी अपना काम कर रही थी 1940 तक, लेकिन 1914 में अब अल्टीमेटली यहाँ पर एनी बेसेंट आ जाती हैं, एनी बेसेंट, और इन्होंने क्या है कि Home Rule स्टार्ट कर दिया, Home Rule में जुड़ गई और Home Rule जो है इन्होंने स्टार्ट कर दिया और एक तरीके से जो होता है इसको अवेयरनेस कैंपेन के तौर पर आगे बढ़ाना शुरू कर दिया था। वहीं दूसरी ओर 1914 में फिर हमारे जो तिलक साहब है ये भी छूट करके आते हैं, और छूट करके आते हैं तो ये देखते हैं कि भाई मार्केट में क्या चल रहा है बताओ। तो इन्होंने देखा कि यार Home Rule चल रहा है, तो इन्होंने कहा हम भी चला देते हैं Home Rule, तो ये भी जो है Home Rule से ही जुड़ जाते हैं। और इस तरीके से Home Rule मूवमेंट जो है 1914 में एक आग के तरीके से आगे फैलना शुरू हो जाता है। क्वेश्चन ये है कि इस आग का मतलब क्या है, यानी कि इस दिस Home Rule का सीन क्या होता है। तो one second, let me take another page and then will discuss. एक सेकेंड, यस। अब देखिए Home Rule का फिर मतलब क्या है, Home Rule में हो क्या रहा है, आखिर में चीज़ें कैसे चलती हैं। तो देखिए Home Rule अभी हम लोगों ने देख लिया, Home Rule की शुरुआत आयरलैंड में हुई थी और इस आयरलैंड से शुरुआत जो है बेसिकली रेडमोंड ने ही किया था। तो रेडमोंड ने ये काम किया हुआ है आयरलैंड में। इंडिया में इस चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए हमें जोसेफ बैप्टिस्ट एक साहब थे जिनको भेजा गया था, तो जोसेफ बैप्टिस्ट ये साहब थे और ये अल्टीमेटली जो होता है इंडिया में आ गए थे और बाद में यहाँ पर एनी बेसेंट भी जुड़ गई थी इसी से, तो एनी बेसेंट भी इनसे जुड़ गई हैं, ठीक है, एनी बेसेंट, ठीक है, ध्यान रखिएगा, थोड़ी हैंड राइटिंग गड़बड़ हो गई है। चलिए अब अल्टीमेटली क्या है कि इन्होंने लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की प्रमोशन करना शुरू कर दिया और इस तरीके से यहाँ पर दो पार्टी बन जाती है। एक पार्टी बन जाती है जो एनी बेसेंट की रहती है, तो this is Annie Besant की पार्टी, और दूसरी पार्टी बन जाती है जो बाल गंगाधर तिलक की है, तो this is Bal Gangadhar Tilak party. दोनों के अपने अलग-अलग तरीके थे, दोनों के अपने अलग-अलग, अ, कह लीजिए कि, अ, मशीनरी बनी हुई थी। एक तरफ जो हमारे तिलक साहब थे, इन्होंने केसरी, जो इनकी मैगजीन थी केसरी मराठा, यहाँ पर इन्होंने अपने पब्लिकेशंस वगैरह, लेख वगैरह लिखना शुरू कर दिए और अल्टीमेटली जो होता है इन्होंने स्प्रेड किया, जो वापस से दबा हुआ अवेयरनेस कैंपेन था उसको वापस से स्प्रेड किया और अल्टीमेटली यहाँ पर इन्होंने Home Rule का बिगुल बजा दिया, Home Rule का इन्होंने बिगुल बजा दिया। और वहीं दूसरी ओर जो हमारी एनी बेसेंट है, इन्होंने भी अपना कॉमन व्हील निकाला, कॉमन व्हील मैगजीन निकाली और यहाँ से इन्होंने भी अपना जो है जो Home Rule का फंडा है वो स्टार्ट कर दिया आगे बढ़ाना। तिलक साहब ने अपनी जो Home Rule है, इन्होंने जो अपनी Home Rule बनाई उसका हेडक्वार्टर इन्होंने बनाया पुणे में। तो this is Poona में यहाँ पर हेडक्वार्टर बनाया गया। इसके प्रेसिडेंट बनाए गए, कौन बनाए जाएंगे? यही जो बैप्टिस्ट साहब है इन्हें ही बनाया गया था। तो जोसेफ बैप्टिस्ट बनाए गए थे, इसके प्रेसिडेंट बनाए गए थे, ठीक है। फिर इसके इनके बाद जो होता है एन सी केलकर को बनाया गया था। तो दोनों नाम याद रखिएगा, N C Kelkar and Joseph Baptist, ठीक है। तो ये दोनों लोगों स्टार्ट कर दिए थे। वहीं दूसरी ओर जो हमारे एनी बेसेंट थी, उन्होंने भी अपना Home Rule स्टार्ट किया। इनका नाम था नेशनल Home Rule लीग। तो this is National Home Rule League, ये स्टार्ट किया गया था। इनका हेडक्वार्टर कहाँ था? इनका हेडक्वार्टर था अडियार में, अडियार में। और इनके जो प्रेसिडेंट थे उनका क्या नाम था? इनके प्रेसिडेंट का नाम वही है, क्या नाम है? वही आपके अरुण डाले, ठीक है, अरुण डाले, जिन्हें आगे जाकर के नाइनटीन इलेवन में बंगाल का जो डिवीज़न किया गया था उसको वापस से यूनिफाई करने की बात कही जाती है, ठीक है। तो ये काम किया गया। अब ये जो नेशनल Home Rule है ये कहाँ कहाँ पर फैला हुआ था? ये चला, ये चल रहा था बॉम्बे में, बॉम्बे में और बाकी के रेस्ट इंडिया में। बाकी के रेस्ट इंडिया का मतलब कहाँ है? जहाँ पर ये तिलक वाली Home Rule नहीं चल रही थी वहाँ पर बेसेंट की Home Rule चल रही थी। अब जो Home Rule है यहाँ पर ये पूरे महाराष्ट्र में चल रही थी, लेकिन बॉम्बे में नहीं चल रही थी, ये ध्यान रखिएगा। तो एक्सेप्ट बॉम्बे, एक्सेप्ट बॉम्बे, क्योंकि बॉम्बे में क्या है, ये एनी बेसेंट वाली चल रही है, तो यहाँ पर ये एनी बेसेंट वाली बॉम्बे में चल रही थी। इसके अलावा कर्नाटका में, बरार में, मध्य प्रोविंस में चल रहा था, ठीक है। तो ये इलाके थे जहाँ पर जो है तिलक साहब की लोकल सेल्फ गवर्नमेंट या Home Rule चल रही थी। और वहीं बचे हुए जितने भी पार्ट थे हर जगह पर एनी बेसेंट की जुड़ रही, एनी बेसेंट की Home Rule चल रही थी। एनी बेसेंट के Home Rule में एक्चुअली बहुत सारे लोग जुड़ गए थे, क्योंकि इनके जो नॉर्म्स वगैरह थे वो बड़े ही फ्लेक्सिबल थे, बहुत ही फ्लेक्सिबल थे, अपने हिसाब से चीज़ों को मॉडिफाई कर सकते थे। यहाँ पर जो नॉर्म्स वगैरह थे ये थोड़े से रिजिड नॉर्म्स थे, तो यहाँ पर ये रिजिड नॉर्म्स थे, इतने लोग यहाँ पर नहीं जुड़े थे। अब इनसे जो लोग जुड़े थे वो कौन-कौन थे? बड़े-बड़े लोग रहेंगे, सीधी सी बात है। मोतीलाल नेहरू इनसे जुड़ गए थे, ठीक है। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू भी जुड़ गए थे, ठीक है। इसके अलावा तेज बहादुर सप्रू जुड़े हुए थे, तेज बहादुर सप्रू, ठीक है। इसके अलावा राधा स्वामी अय्यर थे, राधा स्वामी अय्यर थे, ठीक है। तो बड़े-बड़े लोग जो होता है यहाँ पर आकर के जुड़े हुए थे। तो ये तरीका अपनाया जा रहा था। लेकिन फिर अल्टीमेटली एक चीज़ और याद रखना है कि गोपाल कृष्ण गोखले की, this is Gopal Krishna Gokhale की जो सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी थी, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी थी, इसके लोग बेसिकली Home Rule में नहीं आए थे। ये ध्यान रखिएगा, ये लोग Home Rule में नहीं आए थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये लोग नहीं आए थे, किसी भी Home Rule में नहीं आए थे, ये इंडिपेंडेंट अपना काम कर रहे थे। तो ये अपना मोमेंट चल रहा था, बड़ा अच्छा चल रहा था और लोग भी इससे जुड़ते आ रहे थे। लोगों में एक वापस से नई एक कॉन्शाइंस आ गया था, नई चेतना आ गई थी, लोग फिर से इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के लिए जुड़ना शुरू कर दिए थे। और अल्टीमेटली इस, इस सिस्टम में चलते चलते होता क्या है कि आगे बढ़ तो रही थी, लेकिन फिर अल्टीमेटली एक स्टॉप आ जाता है। अब ये स्टॉप क्यों आता है? स्टॉप आ जाता है कई कारणों की वजह से। स्टॉप आने के पीछे एक कारण तो रहता है जो चेम्सफोर्ड की पॉलिसी है। तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आ जाता है 1919 में, और यहाँ पर सेल्फ गवर्नेंस को या रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को बेसिकली मान लिया जाता है इनके द्वारा। तो यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट आ जाती है, responsible, this is responsible government. और इस रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की पहले से ही चर्चा हो जाती है कि हाँ ठीक है, इस, इस एक्ट में रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट आ जाएंगी। तो इस वजह से जो हमारी एनी बेसेंट है ये चिल हो जाती है कि यार अब तो हमारा काम हो गया पूरा। तो ये जो होता है वो चिल पिल पड़ जाती है कि हाँ ठीक है, this is now जो Home Rule का जो मोटिव है वो हो गया, वो अचीव हो गया है। तो ये फिर क्या है, ब्रिटिश की सपोर्टर बन जाती हैं, तो ब्रिटिश सपोर्टर ये बन जाती हैं, ठीक है। हालांकि इन्होंने जो काम किया था उसके कारण से 1917 में इन्हें कांग्रेस की प्रेसिडेंटशिप भी दी गई थी, लेकिन अल्टीमेटली जब 1918 ऑनवर्ड्स जब बातें होना शुरू हो जाती हैं कि हाँ ठीक है अब, अब, अ, मतलब कि रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट आ जाएगी, तो ये फिर आगे जाकर के चिल पिल पड़ जाएंगी। हालांकि एनी बेसेंट एक समय ऐसा था जब गांधी जी के अगेंस्ट में थी, ध्यान रखिएगा गांधी जी के अगेंस्ट में थी, और गांधी जी को एक पॉलिटिकल बच्चा बोलती थी, मतलब ये अभी नया नया बच्चा आया है ऐसा बोलती थी। लेकिन खैर अल्टीमेटली देखेंगे हम लोग आगे क्या होता है, चंपारण सत्याग्रह वगैरह में ये सब आएंगे आगे। 1919 में एनी बेसेंट, अच्छा एनी बेसेंट के अलावा हमारे तिलक साहब कैसे हल्के पड़ गए? तिलक साहब के साथ केस ये हो जाता है कि यहाँ पर एक, अ, मैगजीन रहती है that is, uh, uh, untold India, ठीक है, unrest India, sorry India unrest, India unrest, ठीक है, इंडिया अनरेस्ट रहती है जिसको लिखे रहते हैं बैलेंटीन, बैलेंटीन लिखे रहते हैं। और यहाँ पर इन्होंने तिलक को बहुत क्रिटिसाइज़ कर दिया। इन्होंने कहा कि यार इंडिया के लिए कलंक है, इंडिया में ऐसे व्यक्ति नहीं होने चाहिए। तो इन्होंने तिलक ने क्या किया था, बैलेंटीन के खिलाफ में एक डिफेमेशन केस फाइल कर दिया, डिफेमेशन केस फाइल किया और अल्टीमेटली ये चले गए कहाँ पर, लंदन में चले गए अपना केस फाइट करने के लिए। तो केस फाइट करने के लिए लंदन में चले गए। तो तिलक भी साहब यहाँ पर ठंडे पड़ गए और Home Rule यहाँ पर जो होता है तिलक साहब वाला भी ख़त्म हो गया और बाकी जो एनी बेसेंट है इनका Home Rule तो खैर ख़त्म ही हो गया है क्योंकि यहाँ पर ये ब्रिटिश की सपोर्टर बन गई हैं। और अल्टीमेटली इस तरीके से 1918 के बाद से इस Home Rule की पूरा एंड हो जाता है, Home Rule जो है वो एंड हो जाता है, एंड टू Home Rule. तो ये जब Home Rule एक तरीके से, मतलब ये ऐसे कह सकते हैं हम लोग कि 1905 से लेकर के 1908 के बीच में, 1905 से 1908 के बीच में यहाँ पर स्वदेशी बहुत ज़्यादा जो है वो प्रचलन में थी, स्वदेशी बहुत ज़्यादा तेज़ी से चल रही थी। लेकिन 1908 से 1914 के बीच में यहाँ पर जितने भी बड़े-बड़े नेता लोग थे वो डाउन पड़े थे। लेकिन यहाँ पर गांधी जी की एंट्री हो जाती है फिर, तो गांधी जी एंट्री हो जाती है, लेकिन क्या है कि अभी सीख रहे हैं, इंडिया को पहचान रहे हैं, इस चीज़ों को देख रहे हैं, तो गांधी के हम लोग फिर बातें करेंगे बाद में। 1914 के बाद से 1918 तक एक तरीके से Home Rule बहुत ज़्यादा अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, लेकिन Home Rule फिर आगे जाकर के ठंडा पड़ जाता है और यहीं पर Home Rule का एंड हो जाता है। लेकिन यही 1914 ऑनवर्ड्स जो है यहाँ पर गांधी जी हमारे जो होता है वो निकल पड़ते हैं। तो यहाँ पर अब गांधीयन एरा आ जाता है, तो गांधीयन एरा यहाँ पर आ जाएगा और गांधी जी अपने जो नॉन वायलेंस की पॉलिसी है, असहयोग की पॉलिसी है, इसको लेकर के फिर आगे बढ़, बढ़ जाते हैं, सत्याग्रह को लेकर के आगे बढ़ जाते हैं और ये सत्याग्रह इनको खैर काफ़ी आगे तक ले जाएगा, हम लोग ये देखेंगे। तो अल्टीमेटली गांधी जी स्टार्ट हो जाते हैं और गांधी जी की 1920 में एक बड़ा बड़ा एक मूवमेंट स्टार्ट करते हैं, that is non cooperation movement. लेकिन इस नॉन कोऑपरेशन से मूवमेंट से पहले एक बड़ा ईयर आता है जिसको बोलते हैं हम लोग 1919 का ईयर। 1919 के ईयर में कुछ बड़ी-बड़ी बातें होती हैं। इस बड़ी-बड़ी बातों में क्या है, जलियांवाला बाग हुआ था, जलियांवाला बाग हुआ था। इसके अलावा खिलाफत मूवमेंट हुआ था, खिलाफत मूवमेंट हुआ था। और इस खिलाफत मूवमेंट से क्या हुआ, गांधी जी ने मौका बड़ा अच्छा पाया और इन्होंने हिंदू मुस्लिम यूनिटी को, हिंदू मुस्लिम यूनिटी को एक कर दिया वापस से, हिंदू मुस्लिम यूनिटी को एक कर दिया था। तो ये तरीका है, यहाँ से आपको एक आइडिया लग रहा होगा कि गांधी जी एंटर कर रहे हैं और गांधी जी फिर आगे जा कर के राष्ट्रपिता भी बन जाएंगे। तो ये तरीका था बेसिकली इस सेशन का और हम लोगों ने Home Rule तक डिस्कशन कर लिया है। तो अब इनके ज़रा थ्योरी को फटाफट देख लेते हैं और हम लोग नेक्स्ट क्लास में अब गांधीयन एरा को स्टार्ट करेंगे। तो देखिए फटाफट थ्योरी को देख लेते हैं। इंडियन नेशनल मूवमेंट में बेसिकली तीन तरीके के लोग हैं, एक है जो Moderate हैं, Extremist हैं और Revolutionary हैं। हालांकि Revolutionary एक्टिविटी को हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। वही आपके बंगाल में कौन सी Revolutionary एक्टिविटी हुई थी जहाँ पर हम लोगों ने अरविंदो घोष और तमाम तरीके के मिशंस वगैरह के बारे में हम लोगों ने पढ़ रखा था, ज्ञानेंद्र नाथ बसु वगैरह के, बारिंद्र नाथ बसु वगैरह के बारे में पढ़ रखा है। फिर हम लोगों ने बॉम्बे में देख रखा था वी डी सावरकर के बारे में, पंजाब में हम लोगों ने देख रखा था, फॉरेन में जो Revolutionary एक्टिविटीज़ हो रही थी उनके बारे में भी हम लोगों ने देख रखा है।
अब यहाँ पर जो मॉडरेट थे, एक्सट्रीमिस्ट थे, इन्होंने देखा कि बाहर की कंट्री में जो बड़े-बड़े देश हैं वो भी छोटे-छोटे देशों से हार जा रहे थे। जैसे कि इजिप्शियन रिवोल्यूशन हो गई थी, एबिसीनिया जो है वो इटली के खिलाफ लड़ना शुरू कर दिया था, जापान जो है वो रशिया के खिलाफ लड़ गया था। तो इससे लोग मोटिवेट हो गए थे। मोटिवेट होने के बाद में ultimately struggle for independence start होती है। Indian national movement was a struggle of Indian public at two front. One front Indian people tried to become a nation, on the other front against the British to become a nation by restoring sovereignty to Indian people. और इस तरीके से यहाँ पर दो लोग थे, एक लोग थे जो मॉडरेट्स कहलाए। तो मॉडरेट 1905, 1805 से लेकर के 1885 से लेकर के 1905 के बीच में थे। ड्यूरिंग दिस पीरियड, एक second, okay, during this period Congress was dominated by such leaders who by their method of functioning were termed moderate or liberal. They appealed through petition, speech and articles loudly profess, professing loyalty to the Raj. और इस तरीके से शुरुआत में क्या है कि मॉडरेट लोग जो है अपनी डिमांड प्रस्तुत कर रहे थे। कुछ लोग हालांकि बाद में लाला लाजपत राय और बहुत सारे और भी लोग थे, इन्होंने क्या है कि कांग्रेस को एक बेगिंग ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे बना दिया कि यार भीख मांगते रहते हैं खाली, चार दिन का मेला है खाली। तो इस तरीके से जो होता है कांग्रेस को बोल दिया गया था और यहाँ से लोगों के बीच में एक डिफरेंस क्रिएट होना शुरू हो गया था मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में। कुछ डिमांड थी मॉडरेट्स की, कुछ तो इन लोगों ने अपना अचीव भी करवा लिया था, जिसके कारण से हमेशा लोग बोलते थे देखो हम लोग ब्रिटिश से बोलते हैं और ये लोग जो है हमें मान लेते हैं। जैसे बजट की ब-, बजट की बातें हो गई या फिर एग्जीक्यूटिव काउंसिल वगैरह की बातें हो गई। तो political demand of Congress were moderate while its economic demand were radical and anti imperialist. Expansion and reform of legislative council leading to popular control of administration, removal of restriction on freedom of press, speech, ये भी इन लोगों ने करा दिया था। देखिए फ्रीडम ऑफ स्पीच वगैरह, separation of judiciary from executive भी करा दिया गया था। By the beginning of twentieth century moderate nationalist put forward the claim of self government within the British empire. Gokhale ने सबसे पहले डिमांड की थी 1905 में, फिर दादा भाई नौरोजी ने ये डिमांड की थी स्वराज को लेकर के। फिर strong point made by nationalist during phase was about the economic drain of India, जिसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कशन किया हुआ है। In this context they demanded the end of India's economic drain, और ये डिस्क्रिमिनेटरी लॉज वगैरह उसके खिलाफ में भी लोग हो गए थे। बाकी IAS का एग्जामिनेशन इंडिया और इंग्लैंड में दोनों जगह पर होना चाहिए, डिमांड हो गई थी। हालांकि ये डिमांड बहुत दिन तक चलती रहेगी और 1923 में जा कर के इन लोगों को मिलेगा कि हाँ ठीक है दोनों जगह पर एक कर लिया जाना चाहिए। बाकी जो सॉल्ट टैक्स है या फिर इंपोर्ट ड्यूटी है या फिर इंडियन गुड्स हैं, मिलिट्री एक्सपेंडिचर है, इन सबको कम करने की, इन सबको ख़त्म करने की बातें कही गई थी, जो कि 1930 तक चलेगी, 1930 तक चलेगी। मतलब अपने आप में सोच सकते हैं कि कितना लंबा लंबा ये फेज चल रहा है। कुछ अचीवमेंट के बारे में बात करें तो सिंपल सी बात है, ड्रेन ऑफ वेल्थ को लेकर के इन्होंने अच्छा खासा जो है पॉपुलराइज कर दिया था।
फिर पब्लिक सर्विस कमीशन वगैरह जो है इन लोगों ने अपॉइंट करवा लिया था। इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 में कुछ लोकल बॉडी को जो है वो पावर भी दिलवा दी थी, मेयर वगैरह बनवा लिए गए थे, है ना। तो ये सब काम किया गया था। फिर अल्टीमेटली आगे बढ़ा जाए तो एक्सट्रीमिस्ट के बारे में देख लेते हैं। तो एक्सट्रीमिस्ट जो है, the policy of early Congress disillusion many of the young leader popularly known as neo nationalist या फिर एक्सट्रीमिस्ट। ये लोग basically boycott of foreign goods या स्वदेशी गुड को यूज़ करना, नेशनल एजुकेशन, पैसिव रेसिस्टेंस और आज इस तरीके की बातों में विश्वास करते थे। और ये लोग सेल्फ गवर्नेंस को डिक्लेयर कर रखे थे। लोग कहते थे कि यार हमें पूरी तरीके से आज़ादी चाहिए, छोटे मोटा क्या होता है, पूरी आज़ादी हम लोगों को चाहिए। The boycott of British made goods and use of swadeshi और home made products were design to encourage Indian industries. और इसके लिए इन्होंने क्या है, इंडियन एजुकेशन काउंसिल ओपन किया था, बंगाल स्वदेशी केमिकल स्टोर, मतलब जितनी भी चीज़ें हैं हम लोगों ने देख रखा है क्या क्या चीज़ें ओपन की गई थी। कॉजेज़ के बारे में बात करें, राइज क्यों हुए थे, तो देखिए अभी बीच में क्या हुआ था, अच्छा शुरुआत से ही देख लेते हैं। This there was a growing consciousness among the Indians of exploitative character of British colonial rule in India. The writing of early nationalist, जैसे कि अब सबने कुछ ना कुछ लिख रखी थी, जैसे रानाडे ने जो है वो एसे ऑन इंडियन इकॉनमी लिख रखा था, दादा भाई नौरोजी ने जो है poverty and British rule in India लिखा था, आर सी दत्ता ने इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया लिखा, जहां पर बेसिकली ड्रेन ऑफ वेल्थ के बारे में बता दिया गया था। देखो ऐसी ऐसी बातें हैं। इस बात को लेकर के अल्टीमेटली जो एक्सट्रीमिस्ट थे वो ये कहते थे कि यार कुछ एक्शन लेना चाहिए। तो जैसे चापेकर जो ब्रदर्स थे जिन्होंने रेंड कमीशन को मारा था, तो इस कारण से उनको डिपोर्ट कर दिया गया था, वो भी बिना ट्रायल के। तो इसके खिलाफ में लोग थे, कहे कि यार ये तो देखो गलत हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 लाया गया था, इसके भी लोग खिलाफ थे। Enactment of law making an offence to preach nationalist, तो ये कुछ तरीके थे। और बाकी लास्ट में controversial partition of Bengal in 1905, इसके ये लोग खिलाफ में थे। इन लोगों ने जो है Calcutta cooperation act, official secret act, Indian university act, इन सब के खिलाफ रिसेंटमेंट दिया और अल्टीमेटली अपनी आवाज़ को आगे बढ़ाया था। इस प्रोमिनेंट एक्सट्रीमिस्ट में जैसे कि बाल गंगाधर तिलक हो गए, अरविंदो घोष हो गए, लाला लाजपत राय हो गए, बिपिन चंद्र पाल हो गए, ये लोग थे। इनके बारे में खैर आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसमें कुछ खास डिस्कशन करने को है नहीं, ठीक है। या बाकी हम लोग लास्ट में काम करेंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ हैं उनके बारे में, उनके थोड़े से लाइफ के बारे में देखेंगे। एग्जामिनेशन में तो डायरेक्टली हेल्प नहीं करेगा, लेकिन खैर एग्जामिनेशन में इस तरीके के क्वेश्चन अब बन जरूर रहे हैं जहाँ पर इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। लेकिन खैर एग्जामिनेशन एक साइड होना चाहिए और हमें नॉलेज भी एक साइड रखनी चाहिए। Knowledge is also important and in personalities को पढ़ने से काफ़ी मोटिवेशन भी आता है और uh, एक अच्छा लगेगा आपको, एटलीस्ट आपकी हिस्ट्री को जानने को मौका मिलेगा, एंसेस्टर्स को जानने का मौका मिलेगा कि पुराने ज़माने में हमारे कौन-कौन लोग थे, किस तरीके से स्ट्रगल किए थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है जानना। अब आगे बात किया जाए Partition of Bengal के बारे में, तो खैर 1903 में प्रपोजल आया था, फिर उसके बाद से 19 जुलाई 1905 में प्रपोजल फिर से लाया गया और इस तरीके से पार्टीशन कर दिया गया था।
और यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं उसके बारे में हम लोगों ने देख ही रखा है। Partition of Bengal में कर्जन थे जिन्होंने पार्टीशन किया था। बाकी स्वदेशी मूवमेंट वगैरह स्टार्ट कर दिया गया था। बंगाल नेशनल कॉलेज रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा स्टार्ट किया गया था और इसके प्रिंसिपल अरविंदो घोष बनाए ही गए थे। इनके बारे में तो ऑलरेडी हम लोगों ने देख रखा है। 1905 में कांग्रेस का सेशन हुआ जहां पर एक्सट्रीमिस्ट लोग जो है बेसिकली आवाज़ उठाना शुरू कर दिए थे, लेकिन खैर अल्टीमेटली 1907 में सूरत स्प्लिट हो जाता है। ठीक है, तो इन सब के बारे में तो खैर देख रखा है हम लोगों ने। ठीक है, इसके बारे में आप लोग देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। ठीक है, इसमें कुछ खास है नहीं। बाकी मुस्लिम लीग के डेवलपमेंट के बारे में we have already discussed, Hardinge bomb case ये सब ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। Home Rule मूवमेंट के बारे में अगेन डिस्कशन हम लोगों ने कर लिया है, तो यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लखनऊ पैक्ट और बाकी जो सेकंड स्प्लिट इन आईएनसी, इसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। बाकी आगे बात करेंगे Revolutionary एक्टिविटीज़ वगैरह, ये सब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, बाकी कोई डाउट रहेगा तो आप लोग ईमेल और टेलीग्राम चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, तो उसको ज्वाइन भी कर लीजिएगा। और अ, कोई डाउट रहेगा तो वहाँ पर अपने अपने डाउट को क्लियर भी कर सकते हैं। ठीक है, और बाकी ठीक है, रीड करते रहिए। देखिए हिस्ट्री में there are a lot of books but you need to limit yourself. हमेशा अपने आप को लिमिट करके रखिएगा, क्योंकि अल्टीमेटली आपको एग्जामिनेशन पास करना है और इसमें एग्जामिनेशन में आपके लिए इंपॉर्टेंट यही चीज़ है कि आपको हर चीज़ नहीं जानना है। ठीक है, आपको क्या है कि हर चीज़ की डीप अंडरस्टैंडिंग नहीं रखनी है। सरफेशियल आपको बहुत सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, लेकिन ज़रूरी नहीं है हर एक चीज़ के बारे में डीप अंडरस्टैंडिंग हो। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। एग्जामिनेशन पास्ट के क्वेश्चन उठाएंगे तो आपको ज़्यादा आइडिया लगेगा कि आखिर मैं क्या बोल रहा हूँ और इसकी क्या इंपॉर्टेंस क्या है। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा, पीडीएफ के लिए you will have to take membership on YouTube. YouTube पर मेंबरशिप ले सकते हैं और वहाँ से फिर आप पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हैं, कुछ और वीडियोस को भी एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.